फ्रेंड, triple A में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अपने mogra plant की हार्ड pruning भी करेंगे और repotting भी। Mogra plant विंटर सीजन में लगभग डोरमेंसी में चला जाता है, इसमें ग्रोथ रुक जाती है और फ्लावरिंग एकदम बंद हो जाती है। लेकिन जैसे ही मौसम में थोड़ी गर्माहट आती है उस समय इस पर छोटे छोटे shoots दिखने लगते हैं। उसी समय इस प्लांट की हार्ड pruning कर देनी चाहिए और repotting की ज़रूरत हो तो repotting भी। मैं अपने इस प्लांट की pruning तो बहुत बार करते रहती हूँ, लेकिन इसकी repotting नहीं की हूँ। वो लंबे समय से इसी पॉट में पड़ा हुआ है, तो मैं सबसे पहले इस प्लांट की आज repotting करूँगी। Repotting करने के लिए मैं यहाँ पर एक प्लास्टिक सीट बिछा ले रही हूँ जिससे फ्लोर गंदा ना हो। और पॉट को इस तरह से लेटाकर धीरे धीरे ठोकेंगे जिससे सॉइल लूज हो जाए और पॉट से प्लांट आसानी से बाहर आ जाए। देखिए प्लांट कितना आसानी से बाहर आ गया है। इसके कुछ रूट्स सॉइल से बाहर आ गए हैं जिसकी मैं pruning कर दूंगी और इस पुरानी मिट्टी को भी धीरे धीरे हटा दे रही हूँ। प्लांट की pruning करने के लिए जो भी टूल आप यूज करें उसे सैनिटाइज कर लें। सैनिटाइज करने के लिए आप एच टू ओ टू का भी यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास एच टू ओ टू नहीं है तो सिंपल वाटर से धो करके आप उसे अच्छे कपड़े से पोंछ लें। अब मैं यहाँ पर सेवेंटी परसेंट सैंडी सॉइल ली हूँ और थर्टी परसेंट कंपोस्ट। कंपोस्ट आप कोई भी ले सकते हैं, काउ डंग कंपोस्ट ले लें, वर्मी कंपोस्ट ले लें या फिर लीफ कंपोस्ट। मैं यहाँ लीफ कंपोस्ट ली हूँ और थोड़ा सा डी ए पी यहाँ पर मैं ली हूँ। Mogra हेवी फीडर plant है, इसे फर्टिलाइजर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अब इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। पॉट में मिट्टी डालने से पहले मैं यहाँ मेरे पास से एक बोनसाई की कटिंग की थी, उसके कुछ रूट्स हैं, मैं उसे रख दे रही हूँ जिससे ड्रेनेज होल से पानी बाहर आ सके। आप यहाँ पर ब्रिक के पीसेस या किसी गमले का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। अब सॉइल डाल करके मैं प्लांट को लगा दे रही हूँ। Mogra plant समर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। उस समय इस प्लांट को पानी की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो जब भी आप पॉट में सॉइल डालें तो इस बात का ध्यान रखें कि ऊपर से एक आध इंच कम हो, तो हम इसे अच्छे से वाटरिंग कर सकें। और अब यहाँ मैं प्लांट लगा ली हूँ। पहली बार प्लांट में अच्छे से वाटरिंग कर दे जिससे ड्रेनेज होल से पानी बाहर आ जाए।
अब मैं इस प्लांट की pruning भी कर ले रही हूँ। pruning करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि नीचे के दो तीन लिप्स छोड़ करके ही pruning करें, जिससे ब्रांचिंग अच्छी हो। pruning करने के लिए शार्प टूल यूज करें। अब मेरे इस प्लांट की repotting भी हो गई और pruning भी हो गई। मैं इस पॉट को ऐसे जगह पे रख दूंगी जहां इसे सुबह की एक दो घंटे की धूप मिले। पाँच छः दिन के बाद जब प्लांट थोड़ा सेटल हो जाएगा तब मैं इसे फुल सनलाइट में रख दूंगी। फुल सनलाइट में mogra में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। अगर आप अभी अपने mogra plant की हार्ड pruning नहीं किए हैं तो हार्ड pruning कर दें और repotting की ज़रूरत है तो repotting भी कर लें। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको mogra plant की repotting और pruning में हेल्प करेगा। Thank you.